इस वीडियो को देखने के बाद आप जान पाएंगे की नीद क्या है नीद के समय को कम और नीद को गहरा कैसे किया जा सकता है और वीडियो के अंत में आपको एक अच्छी और गहरी नीद के लिए कुछ छोटे छोटे योगिक उपाई भी बताए जाएंगे तो आएए परिसान हों बहुत कोशिस करने के बाद भी देर रात तक सो नहीं पाता और रात में सोने से पहले मेरे मन में दुनिया भर के विचार चलते रहते हैं और जब मुझे नीद भी आ जाती है तो मैं पूरी राद करवटें वदलता रहता हूं और जब सुबह नीद कुलती है त तुम्हें गौतम बुद्ध की गहरी नीन्द के राश्य के विशे में एक छोटी सी कहानी सुनाना चाहता हूं। उस इंसान ने कहा जैसी आपकी एक्छा मुनिबर। बहुत इविक्छू ने कहना सुरू किया। जब तथागत गौतम बुद्ध सोते थे तो वो पूरी रात एक ही अवस्था में रहा करते थे। वो कभी कर्वटे भे नहीं मदला करते थे। वो जिस अवस्था में रातरी को सोते सुबह तक उसी अवस्था में रहते। गौतम बुद्ध का एक सिस्था आनंद जो की अक्सर उनके पास ही सोया करता था। आनंद को यह बात बहुत प प्रश्ण पैदा करती थी लेकिन एक दिन विक्षू आनंद अपनी जिग्यासा को रोक नहीं पाया और वह गौतम बुद्ध के पास चला गया उसने मध्य रात्री में ही गौतम बुद्ध को नीन से जगा दिया और कहा तथागत मुझे छमा करें मैं जानता हूं कि आप से प कर इंतजार नहीं कर सकता इसलिए आप मेरे प्रश्ण का उत्तर देकर मेरे जिग्यासा को सांध करें विक्षू आनंद ने आगे कहा मैं बिछले 20 वरसों से आपके साथ हूं और ये देखता आ रहा हूं कि आप पूरी रात केवल एक ही अवस्था में गुजार देते हैं आ चाहते पूर आप सोते समय थे हिलने कि अवश्थ्त नहीं हrustखता नहीं है प्रश्न ये नहीं है व्यक्तिा सुर्पा है 2000 कि छण की और इसलितर देते मेरे आंदर मन जैसा कुछ बच्चा ही नहीं जब मैं सोने जाता हूँ तो मेरा सरीर बस एक मरत्य सरीर की भाती हो जाता है मन जैसा कुछ बच्चता ही नहीं आनंद क्या तुमने कभी किसी मरत्य सरीर को अपनी अवस्ता बदलते हुए देखा है ये तो केवल हमारा मन ही है जो कि हमारी गहरी नींद की अवस्था में भी ये सब काम करवाता है एक बार मन इस्तिर हो जाए मन सांत हो जाए तब तुम्हारा सरीर गहरी निंद्रा में चला जाएगा लेकिन तुम भीतर से जागरत रहोगी बीतर से तुम सब कुछ अंगो कर पाऊगे सोने के बाद भी तुम्हारी जागरुकता एक छोटे से जलते हुए दीपक की तरह लगातार प्रजलित रहेगी कहानी खत्म करने के बाद बहुत बिक्षू ने उस अमेर इंसान से कहा एक जागरत इंसान ना कि केबल अपने सरीर को पूरी जागरुकता के साथ देखेगा बलकि वह अपने मन को भी पूरी जागरुकता के साथ देखता रहता है एक जागरत आदमी समान आदमी के तरह नहीं सोते जब समान आदमी सोता है तो वह अचेतन हो जाता है उसे अपने आस-पास कभी पता नहीं होता इसलिए तो वो अपने सपनों कभी चुनाऊ नहीं कर पाता लेकिन जब एक बुध्यवेक्ति सोता है तो वे जागरूख होता है जैसे सुबह आखे कुली होती है वैसे ही बुध्यवेक्ति की नीद में भी होती है इसलिए ऐसा कहा जाता है कि वो द्वेक्ति कभी सोते नहीं है जब एक आम इंसान सोने जाता है तो उसे नहीं पता चलता कि वो कप सो जाता है लेकिन यदि तुम जागने और सोने के बीच के उसचोड़े से पल में जब हम सोने के एकदम करीब होते हैं जागरत रह पाए तो कुछ अद्बुद गटित होगा जो तुम्हें जागरुकता पे और करीब लाता जाएगा यह सुन उस इंसान ने कहा मुनिबर मुझे इतनी गहरी अध्यात्मी की बातें समझ नहीं आती क्रपया आप मुझे आसान सब्दों में समझाए कि मुझे आसान की आदत होती है कि वो विस्तर पर ही खाना खा लेते हैं विस्तर पर ही पढ़ाई करने बैठ जाते हैं और ऐसे ही बहुत से काम वो अपने सैन कक्ष में ही करते हैं सैन कक्ष का अर्थ ही होता है सोने की जगा लेकिन लोग इसे अन्यकामों के लिए प्रयोग करते हैं जिससे कि हमारे मस्तिक्स में सैन कख्ष का एक निश्यत अर्थ नहीं रह जाता, इसलिए फिर जब हम बिस्तर में सोने जाते हैं तो हमारा मन पून रूप से इस बात को स्विकार नहीं कर पाता कि अब हमें सोना है, क्योंकि आप ने इसकी उसी जगह पर अन्य कामों को करने की आदर दाल दी हैं दोस्तों अगर आज के समय के नुसार बात करें तो हम फोन भी विश्थर पर लेट कर ही चलाते हैं ओफिस का काम भी विश्थर पर ही करते हैं चाहे मुवी देखना हो खाना खाना हो वीडियो गेम खेलना हो यह गपे मारना हो आज कल लोग अपना धिकतर समय बिश्टर में सोने जाते हैं तो हमें घंटों तक नीद नहीं आती बौद विक्षू ने आगे कहा बौद आसरमों में एक विक्षू सुबह सोकर उठते ही अपने विस्टर का त्याग कर देता है और फिर वो दोबारा रात में सोने के वक्त भी विस्टर पर वापस जाता है जिससे उसके मस्टिक्स को पता है कि विस्टर में आने का अर्थ है गहरी निद्रा में जाना गहरी और अराम दायक नीद्रा आने का दूसरा कारण है सोने के एक निश्चिस समय का निर्धारित ना होना बौद विक्षू ने का अगर तुम सुबह जल्दी और पूरी नीन वाला भोजन ग्रहन करते हैं और रोज रात एक निश्चिस समय पर सोने चले जाते हैं तो इस तरीके से वो एक निश्चिस दिन चरिया का पालन करते हैं दोस्तों अगर हम अपनी आज की लाई पिस्टायल की बात करें तो अधिकतर लोगों का ना तो सोने का समय फिक्स है और ना ही उठने का और ना ही वो इस बात का ध्यान रखते की रात का खाना हलका और जरूरत से थोड़ा कम होना चाहिए बलकि उनका तो मेन खाना ही रात को होता है विकेंड के दिन वो देर रात तक जाकते हैं क्योंकि अगले दिन कोई काम नहीं है अगर रात में मुवी द द्धूरी नीद के साथ उठते हैं और पूरे दिन असांत और ठका हुआ महसूस करते हैं योगिक संस्रती में नीद को एक चमतकारी दुनिया कहा जाता है अगर आप नीद को समझ गए तो आप नीद में अपने अंदर बहुत कुछ बना भी सकते हैं और अगर नहीं समझे तो मत सोना ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब हम उत्तर के तरफ सिर करके सोते हैं तो प्रत्वी के चुम्विकी खिचाओ की वज़े से हमारे सरीर का बहुत सरत मस्तिस्क की तरफ जाने का प्रयास करता है और मस्तिस्क में पाई जाने वाले नसों का बहुत पतला होने के कारण उनके फटने का खत्रा बढ़ जाता है और अगर कोई इनसान काफी बुजूर्ग और कमजोर है तो उसकी मृत्यों भी हो सकती हैं लेकिन आम तोर पर उत्तर की तरफ सिर करके सोने वाले लोग जब सुबह उठते हैं तो वो अपने सिर में एक तनाव सा महसूस करते हैं और उन इस बात का ख्याल नहीं रखते की उन के रीड के हड़ी सीरी है की नहीं लोग अक्सर पेट के बल या कैसे भी सोजाते हैं जबकि हमें कोशिस करनी चाहिए कि या तो हम सीधे सोएं या फिर अपने बाएं तरफ के करवट लेकर सोएं इससे सरीर के अंगों पर अतरिक्त खि करता है और यह आपके गहरी नीद में एक रुगावट का कारण बनता है देर रात तक नीद ना आने और रात भर नीद में बैचैन रहने का पांचमा कारण है बहुत अधिक मात्रा में और देर से पचने वाले भुज पदार्तों का सेवन करना अगर आप रात में भारी और पहले ही खाले उस इंसान ने कहा मुनिबर मैं ये तो समझ गया कि गहरी और अराम दैक नीद ना आने के क्या कारण है लेकिन क्या अब आप ऐसे कुछ उपाय बता सकते हैं जिन्हें करने से हमें एक गहरी नीद देने में सहायता मिली बहुत विक्षू ने कहा मैं तुम्हे सारी ही क्रियाएं तुम्हें नहीं करनी है इसमें से जो भी दो तीन क्रियाएं तुम्हारे लिए उप्युक्त बैठें तुम कर सकते हो सबसे पहले कोशिस करो कि सोने से पहले हलके गुनगुने पानी से इसनान कर लो इसनान करने से हमारा सरीर जागरत और तनावमुक्त हो अमारे सरीर का एक बुनियादी हिस्सा है सोने से पहले हो सके तो अपने सैन कप्छ में किसी जैविक तेल और रुई का बना हुआ दीपक जलाएं इससे आसपास के वातावरण में सकरात्मक्ता आती हैं सोने से पहले थोड़ा सा पानी पी कर जाएं इससे आपको काफी मदद म ध्यान करें और हर उस चीज के लिए अभार बेक्त करें जो आपके पास है या फिर आप अपने दिन के उन सभी अच्छे कामों के बारे में भी सो सकते हैं जो आपने आज किये हैं सोने से पहले एक बार इस बात को याद करें कि आप ना समान हैं आप आज ही मर सकते हैं ऐसा ताहिदाई और की करवट के साथ सोकर उठी हमेशा रात को जल्दी सोने की कोसिस करें जिससे आप सुबह जल्दी और अपनी पूरी नीन लेकर उठ सकें तो ये थे कुछ तरीके जिनके परयोग से तुम अपनी नीन को गहरा और अराम दैग बना सकते हो उस इंसान ने बहुत के सुलियो में